हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। वीडियो शुरू होने से पहले आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe.
आज हम tasty tasty momos बनाएंगे घर पर ही और उसकी सबसे तीखी वाली चटनी भी बनाएंगे। तो सबसे पहले हम चटनी बनाएंगे यहाँ पर। तो एक कढ़ाई में मैंने दो गिलास पानी डाल दिया है, उसमें चार सूखी लाल मिर्च डालेंगे। दो टमाटर है, टमाटर को इस तरह से कट लगा देंगे हम थोड़ा सा, जिससे इसमें इसको छीलने में हमें आसानी हो। तो दोनों टमाटर मैंने डाल दिया है। अब इसे ढक करके हम उबलने देंगे। तो लगभग पाँच से दस मिनट में ये उबल करके रेडी हो जाएगी। फिर इसे हम काट लेंगे और ठंडा होने देंगे। इधर एक कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल डाला है। इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज थे, एक इंच अदरक का टुकड़ा है, इसे भी हम डाल देंगे इसी में। छः सात लहसुन की कलियां हैं। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से इसमें फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर। हल्का सा प्याज जो है ट्रांसपेरेंट हो जाए, यहीं पर हम कटे हुए टमाटर डाल देंगे जो हमने उबाल करके रखा था। टमाटर का पा, सारा पानी जो है वो सूख गया है। तो इसमें हम एक चम्मच जितना soyasouse डालेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो ये ठंडी हो गई है, अब इसे हम पीस लेंगे। तो मिर्च यहाँ पर मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं, उसके हिसाब से मैं डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से देख करके डालिए। और ये बहुत ज़्यादा तीखी थी इसलिए मैंने यहाँ पे कम डाला है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और नींबू निचोड़ लेंगे। आपके पास सिरका है तो आप वो भी डाल सकते हैं, विनेगर जिसे बोलते हैं या सिरका। अब इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए हमारी तीखी चटनी स्वादिष्ट सी तैयार है। आप इस तरह से चटनी बना करके देखिए, बहुत टेस्टी। कई लोग इसे बिना फ्राई किए ही बनाते हैं, ऐसे ही उबाल करके। क्या है, मैं इस तरीके से बनाती हूँ तो ये बहुत टेस्टी बनते हैं। अब यहाँ पर हम momos की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप मैदा लिया है, उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका टाइट सा डो बनाना है। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करेंगे और एकदम ज़्यादा रोटी के जितना लूज़ भी नहीं करेंगे। तो ये देखिए इतना रहना चाहिए इसका डो। अब इसे हम रेस्ट करने देते हैं थोड़ी देर। तो चलिए अब फिलिंग की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पत्ता गोभी को काट लिया है एकदम बारीक बारीक। आप यहाँ पर कोई भी स्टफिंग बना सकते हैं और इसमें बहुत सारी सब्जियाँ भी मिला सकते हैं। एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला है, सात आठ कली लहसुन है जिसे बारीक काट लिया है और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तो दोनों को मैंने बारीक काट लिया है। इसे थोड़ी देर के लिए हाई फ्लेम पर हम भून लेंगे। एक बड़ा प्याज है जिसे मैंने बारीक काट लिया है, इसे भी।
तो इसे भी इसी में डाल देंगे। ट्रांसपेरेंट होने तक इसे भून लेंगे हम। इसी में हम कटी हुई पत्ता गोभी भी डाल देंगे और हाई फ्लेम पर ही इसे हमें भूनना है थोड़ी देर। स्वाद अनुसार यहाँ पर नमक डालेंगे। एक चम्मच काली मिर्च है कुटी हुई, एक चम्मच लाल मिर्च है। आप यहाँ पर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। एक चम्मच soyasouse है कलर के लिए, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। आप डालना चाहे तो डालिए, नहीं तो आप हटा भी सकते हैं इसे। थोड़ी देर के लिए हाई फ्लेम पर ही इसे हम भूनेंगे। तो गैस बंद कर लेते हैं, ये रेडी हो गई है हमारी फिलिंग। अब मैदे में से छोटी सी लोई उठाएँगे, छोटी सी पूरी की जैसे हम बेलेंगे, पूरी से भी छोटी सी साइज़ रहेगी इसकी। तो पतली पतली बेलिए आप इसे। बहुत ज़्यादा मोटी मोटी बेलेंगे ना तो पकने में थोड़ी सी दिक्कत होगी और खाने में भी उतनी टेस्टी नहीं लगेगी। तो यहाँ पर मैंने छोटी सी पूरी के साइज़ की बना ली है। अब उसमें एक चम्मच फिलिंग डालेंगे और इस तरह से किनारे से मोड़ते जाएँगे। तो वैसे तो ये दो तीन शेप में बनती है, पर मैं जो ऐसे ही ठेले में मिलती है ना सिंपल डिज़ाइन की, वही बना रही हूँ आज। ये बड़ी आसानी से बन भी जाती है और देखने में भी। तो इस तरह से घुमाते हुए हम सारे किनारों को एक में जोड़ देंगे। एक और देख लीजिए आप, पतली सी एक सीट तैयार करेंगे, उसमें एक चम्मच फीलिंग भरेंगे और इस तरह से, चलिए आपको चकले पे रख कर के दिखाती हूँ। इस तरह से चिपकाते जाएँगे और आगे बढ़ते जाएँगे। तो देखिए सारे किनारों को हम आपस में इस तरह से जोड़ते जाएँगे। अब ये एक बास्केट के जैसी बन गई है। तो सारे किनारों को पकड़ लीजिए और आपस में इसे चिपका दीजिए। तो बन गई हमारी momos. ये देखिए, चलिए अब इसे स्टीम कर लेते हैं। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप इस तरह से इडली के सांचे में भी बना सकते हैं। आजकल तो इडली का सांचा हर घर में होता ही है। अगर इडली का सांचा नहीं है तो आप जो परात होती है ना छेद वाली, उसमें भी आप स्टीम कर सकते हैं। तो मैंने तो स्टीमर नहीं लिया है, मैं इडली के सांचे में ही बना लेती हूँ इसे। तो इसमें मैंने नीचे पानी डाल दिया है। अब नीचे वाला सांचा रख देंगे, इसमें थोड़ा सा तेल लगा करके इसे ग्रीस कर लेंगे और momos को इस तरह से रखते जाएँगे। तो जितनी भी स्टैंड है सब में मैं इस तरह से तेल लगा लूँगी, फिर momos को हम इसमें सेट करते जाएँगे। तो सारे momos मैंने रख दिए हैं इस तरह से। अब हम इसे दस मिनट के लिए स्टीम होने देंगे। तो देखिए दस मिनट हो चुकी है और हमारे momos रेडी है बिल्कुल।
तो एकदम ट्रांसपेरेंट सी आपको दिखाई दे रही होगी ये। इसके अंदर जो भी फीलिंग है ना वो भी दिखाई दे रही देखिए। तो आराम से हम एक कपड़े की सहायता से इसे निकाल लेंगे। और ये देखिए बहुत ही सुंदर बन के रेडी हुई है। तो कुछ कुछ मेरे हस्बैंड जी ना मोटा मोटा सा बेल दिए हैं, तो ये दिख रहा होगा आपको। वो भी मेरी हेल्प कर रहे थे बनाने में। और ये जो पतली वाली है उसमें से ट्रांसपेरेंट, ये देखिए आपको नज़र आ रही है फीलिंग। तो रेडी है हमारी momos और तीखी वाली चटनी। तो आप इसे एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।